इस तरह का लैसेस कोई की लैसेस आप यहां पर इस तब कुछ अभी यह हो गया है थारा का वाक्स ही जो सुइट का वाक्स देख हो न इस तरह का वाक्स को जब्राइब दो आपको जड़ाइब अप पूरा देखना है बिल्द पूरिखी नहीं करना तो चलो सुरू करते हैं कि यहां पर मैंने लिया है एक कार्बूर बॉक्स तो बॉक्स ना ऐसा होना चाहिए थोड़ा सा लंबा होना चाहिए तो बीच में मैंने पेंसिल से मार्क कर लिया है और अब हम एक सार्फ कोई चीज़ से इसको हम काट कर लेंगे तो देखो कार्बूर ना थोड़ा सा छोटा बड़ा हो जाए फिर भी कोई दिक्कत की बाद नहीं है मैंने यहां पर बिल्कुल से में रखा है और यहां पर मैंने कार्बूर का कुछ पीसेज लिया है यह जो बॉक्स है बॉक्स का मैंने सेम साइज में मैंने इसको काट किया ह तो अब मैना इहाँ पर एक दिया ले रही हूं उसको बीच में रखता के हम इक पर्येश केशने अजिए रखें के लिए मैंने यहाँ किया है Rep on the to start तो सेम चाप भी मैंने इहां पीस बॉक्स में कार्डबोर्ड से भी मैंने कर लिया है अब इस बॉक्स के अंदर ना हम कुछ पेपर्स वगरा यहां पे रख लेंगे जैसे एक बॉक्स ना थोड़ा सा स्टेडी हो मतलब कहें गिरे ना थोड़ा सा वेट देने के लिए मैंने इहां पेपर je懂 कर ना हो तो इसको उसका उपर मैंने स्टेट कर दिया है क्यों बोलो तो एक जो दिया होल्डर में बनने वाली हो तो दिया रखने के लिए जो मैंने गोल काटकिया है उसका अंदर जौ मैं दिया रखाऊंगी ना बो गिरे ना और पिजी सैडबिerson है बिल् अब मैंने यह दिया को रख भी आपको दिखा दिया तो अब मैं यहां पे ढेर सारा निश्व पर का छोड़े चोड़े टुकड़े काट कर लिया है और इसका जो एजेस है इसको हम कवर अब कर लेंगे तो आब यहां पे टीश्व पर का या मास्किंग टेप का भी यूज कर यहां पर मैं पीछे के साइड मास्किंग टेप का यूज किया है यहां पर हम कोई कलर नहीं करेंगे तो आपके पास कोई भी फेब्रिक पड़ा हुआ हो वेस्ट कपड़े वह हम यहां पर यूज करेंगे तो मैंने यहां पर रेड एंड ग्रीन कलर के कॉंबिनेशन में ता यूज क suiv्ले नहीं लगा यहां पूरा में जो प्रीक मोले है जहां भी लगाता यहां पर उपर के साइड के और नहीं ब्लेकлом नाँ दिखे पूरे रखाया है औरöm इखाया है और वीचान में यह और मैं आठ उपकम कैंट यहें टीग हो जाए इसलिए यहां पर मैं ले रही हूं लैसेस लैसेस आपको कोई भी कपड़े के दुकान में मिल जाएंगे क्योंकि इसका बीच का पाड़ है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था तो एक लैसेस लगा दूँगी तो इसका लूख है दस कुना जदा बढ़ कि अच्छा चलते हैं सेकेंड डियावाइ में तो यहां पर मैंने लिया है एक कार्ड़ बॉर का बॉक्स जिसको मैंने राउंट से में कट कर लिया है तो सबसे पहले इसका जो एजर से इसको हम मस्किंग डिप से कभर आप कर देंगे तो देखोंगे यह वाला जो सेकेंड डियावाई है जो क्तिया कंडल होल्डर है वो बिल्कुल यूनिक है पर बहुत ही इजी तरीके से आप इसको बना सकते हो तो मैंने यहां पर इस तरह से च्छे कार्ड़ का जो राउंट सेव है बो काट कर लिया है तो अब हम सबसे पहले यहां पे जैसो एपलाई करेंगे तो मैंने यहां पे जब अच्छो से जैसो सूख जा है तो उसका उपर मैंने कुछ इस तरह का डिजाइण ड्रो करके रखा है तो इसलिए मैंने यहां पे एक राउंट सेव काई ड्रो किया है और उसका अंदर हम जितना भी कटलर है भर भर के डालना है आपको जो भी वहां पे इस तरह से पेंट कर लिए जो इनल यह जाए को मिनेशन आपका उपर है आप कैसे इसको कालर कर रहे हो और उसका उपर मैंने जो गॉल्डन कलर है इसी से मैंने यहां पर paint कर लिया है क्योंकि जितना भी colorful दिखेगा दिवाल में उतना अधा अच्छा लगता है फेशे मतलब colorful कलर फुल्फंद मिन्हों उतना आधा अच्छा नहीं लगता है तो मैंने यहां पर golden color से कुछ इस तरह से highlight किया है चीजों को और बिश्वास नहीं करूँ कि इतना शुंदर लग रहा था कि क्या वाता तो इस तरह से मैंने पूरा जितना की कारबोर बॉक्स थे तो सब में मैंने इस तरह से बना दिया है तो इस तरह से मेरा छे बिल्कुल तेयार है आप देख सकते हो इसका डिजाइन कितना सुन्दर है और हां यहां पे एक भार्निस का कोड जोरूर अपलाई कीजिए क्योंकि यह बहुत साल तक इस तरह से चलने वाला है तो चलो तो चलते हैं इस वीडियो का लाश्ट डियावाई में तो ए डियावाई ना बहुत बहुत जदा एजी है तो आपको लेना है एक कार्बोर और इसका उपर मैंने यहां पे एक कली डिजाइन जो है बो मैंने ड्रॉ कर लिया है बैस इसको हम अच्छे से काट कर लेंगे तो को नाता है बंदक यहां पर मैनने लिया है एक फैब्रिक तो इस तरह का जो इस थोड़ा सा नहीं रंग!" और बहुत ही सुंदर से एक पर है तॉ इसको मैंने यहां पे फेईवी कल से श्टीक कर दिया है आपके पास कोई भी कलर कर नक тобой हो कोई डिजैन व्ला कपड़ा हो बो आप यहां पर चाड़ा कर Yakותे हो देखेंगों बीना कलर किये में बिना कुछ कि आप इसको नहीं सफंदर पहले खेदा था यह बिल्कुल यूजी नहीं हुआ है आपके पास इस तरह का कोई भी लैसेस वगरा हो तो आप भी यहां पर इसका जो साइड है यहां पर आप लगा दो बैस आपका और कुछ जरुद ही नहीं है इस तरह से बन गया आपको बहुत ही सुन्दर सा एक कैंडल ह है तो दोस्तों बताइए जो इतना सारे कैंडल होल्डर में आप लोग को साथ सेयर किया है कौन सा बलोग को अच्छा लगा प्लीज कमड में जरूर बताइए और अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर किजिए और एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो चलो बाइबाई और हैपी दिवाली टू आल अफ यू